मांग के अभाव में चीन के खाद्य तेल मार्केट में जोरदार गिरावट देखने को मिली है। दरअसल अमेरिका के बाजारों में भी गिरावट आ रही है और पाम तेल मलेशिया भी कमजोर हो रहे हैं। अच्छे फंडामेंटल के बावजूद केएलसी में जोरदार गिरावट के साथ ही प्रोजेक्शन भी माइनस रहा है और इसका असर घरेलू बाजारों में साफ तौर पर दिखाई देने लगा है, जिसके चलते इंदौर तेल बाजार में सोया तेल दस रुपये टूटकर नीचे में बारह सौ रुपये तो ऊपर में बारह सौ पाँच और पाम तेल नौ सौ अस्सी रुपये प्रति दस किलो रह गया है। आपको बता दें कि व्यापारियों का कहना है कि अब रुको और देखो की स्थिति बन गई है। केएलसी अपना सपोर्ट अगर बरकरार रखता है या इससे भी नीचे जाती है, अगर केएलसी और टूटता है तो स्थानीय बाजारों में और मंदी की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता। दूसरी ओर मूंगफली तेल में निचले दामों पर खरीदारी अच्छी रहने से और गुजरात की तरफ से आवक कुछ कम होने के कारण भाव में फिलहाल सुधार देखने को मिल रहा है। इधर इंडोनेशिया के राष्ट्रपति ने बायो ईंधन सम्मिश्रण 35 फीसद करने के संकेत दे दिए हैं, जिससे मलेशिया पाम आयात वायदा बाजार में मजबूती देखने को मिल सकती है। आपको बता दें कि पहले दोराब मिस्त्री पाम तेल के विषय में भविष्यवाणी करते दिखाई दिए थे। उन्होंने कहा था कि मलेशियाई पाम oil वायदा 3000 रिंगिट से 3500 रिंगिट के बीच में कारोबार करता दिखाई देगा, लेकिन पाम oil वायदा 4000 रिंगिट के पार होने के बाद उन्होंने अपनी भविष्यवाणी बदल दी और अब कहा कि मलेशिया वायदा बयालीस सौ रिंगिट से अड़तालीस सौ रिंगिट के बीच कारोबार करते दिखाई देंगे। यानी बाजार जानकार तेजी के साथ तेजी और मंदी के साथ मंदी में बोलते दिखाई दे रहे हैं। Bureau report, market times TV.